डेढ़ कप चावल से बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही फेमस वाली रेसिपी आप सभी के लिए लेकर आए हैं। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं माला महेश्वरी Gayatri Kitchen में आप सभी का स्वागत है। इसके साथ मैंने चटनी भी बनाई, तो चलिए फटाफट बनाते हैं। तो ये मैंने डेढ़ कप चावल लिया है, आप कोई भी चावल ले सकते हैं, ये कोलम चावल है। अब इसे अब इसमें मैंने एक कप उड़द का दाल लिया है बिना छिलका वाला, अब इसमें ऐड कर रही हूँ और थोड़ा सा इस तरीके से हाथों से इसे चला लेते हैं। और एक चम्मच इसमें मैं मेथी ऐड कर रही हूँ और वन थर्ड कप इसमें पोहा ऐड कर रही हूँ और इसे अच्छे से मिक्स करके मैं दो पानी इसे अच्छे से पहले धो लेती हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने धो लिया है। अब इसमें मैं तीन कप पानी ऐड कर रही हूँ इस चावल में। इस तरीके से पूरा परफेक्ट माप से बनाएंगे तो ये रेसिपी आपकी बहुत ही शानदार बनने वाली है। तो मैंने इसमें तीन कप पानी डाला है, इसे अच्छे से मिक्स करके एक घंटा इसे ढक कर रख देते हैं ताकि चावल, दाल और मेथी अच्छे से ये फूल जाए। तो एक घंटे बाद देखिए अच्छे से फूल गया और इसे मैंने मिक्सी जार में इसे इसी पानी से पीस लिया है। तो ये idra सूरत का फेमस ये idra है। तो चलिए ये idra को बनाते हैं। इसके साथ मैंने बहुत ही टेस्टी चटनी अलग तरीके से बनाया है। तो ये देखिए गाढ़ा घोल बनके तैयार हो गया है। तो अब इसे आठ नौ घंटे के लिए ढक के रख देते हैं, आप पूरी रात भी रख सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से ये खमीर बनके तैयार हो गया है। बहुत ही देसी तरीके से खमीर अब इसे अच्छे से फेंट लेते हैं। तो इसमें मैंने पिंच भर बेकिंग सोडा और पिंच भर नमक डाल दिया है, जिससे ये इसका सफ़ेद हो जाए, बहुत ही स्वादिष्ट बने। तो ये देखिए इडली वाले स्टैंड में इस तरीके से इद्री idra का प्लेट आता है। तो मैंने प्लेट में थोड़ा सा तेल से ग्रीस कर लिया है और इस बैटर को इसमें इस तरीके से मैंने लगा दिया है और मैंने इडली का स्टैंड रख दिया है गैस पे। पानी अच्छे से गर्म हो गया है तो इसे थोड़ा सा टैप कर लेते हैं। ऊपर से मैंने काली मिर्च का पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर ऊपर से और कटी हरी धनिया की पत्ती। अगर आप इस तरीके से idra बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो ये देखिए मैंने ये पानी अच्छे से ये गर्म हो गया है, अब इसे रख देते हैं इस तरीके से और इसे ढक कर 20 मिनट तक घड़ी में आप देख लीजिए, 20 मिनट के बाद ये बनके पूरी तरीके से रेडी हो जाएगा। तो 20 मिनट में इसे पकने दीजिए, तब तक चटनी की तैयारी कर लेते हैं। तो एक पैन में मैंने वन थर्ड कप मैंने ये चना दाल लिया है, ये रोस्टेड चना दाल है और इसमें वन थर्ड कप मूंगफली ऐड कर रही हूँ। बहुत ही अलग तरीके से मैं ये चटनी बना रही हूँ, बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। और इसमें दो कटी हरी मिर्च ऐड कर रही हूँ और ये आधा कप फ्रेश नारियल ताज़ा है। इस तरीके से मैंने पीछे का भाग निकाल दिया था, छोटा-छोटा पीस कर ली हूँ इसमें इस तरीके से। और ये आठ नौ कढ़ी के पत्ते हैं, दो इंच अदरक का टुकड़ा इस तरीके से मैंने कट कर लिया है और इसे इस तरीके से मीडियम पे ही चलाते जाना है। थोड़ा ये सेक जाएगा तो आप इसे पीसेंगे तो बहुत ही सोन सोन बहुत ही टेस्टी चटनी बनने वाली है। तो ये देखिए इस तरीके से थोड़ा कलर इसका चेंज हो जाए तो ये हो गया है। अब इसे थोड़ी देर ठंडा कर लेते हैं। तो ये ठंडा हो गया पूरी तरीके से और कलर भी चेंज हो गया है। तो एक मिक्सी जार में इसे पलट लेते हैं इस तरीके से। अब इसमें मैं नमक स्वाद अनुसार डाल रही हूँ और एक चम्मच इसमें नींबू का रस, ये देखिए, और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इस चटनी का पेस्ट तैयार कर लेते हैं। तो ये पेस्ट भी चटनी का तैयार हो गया, बहुत ही टेस्टी चटनी बनी है। देखिए, अगर आपको ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है तो थोड़ा सा पानी ऐड कर दीजिएगा। और एक बाउल में मैंने इसे निकाल लिया है। तो तड़के के लिए मैंने एक चम्मच तेल गरम कर लिया है और इसमें आधी चम्मच हींग और वन थर्ड चम्मच राई डाल दिया है और ऊपर से मैंने तड़का लगा दिया है। तो ये देखिए, चटनी नारियल वाली बन के तैयार हो गई है। तब मैं idra देख लेती हूँ। तो ये भी 20 मिनट बाद आपका idra बन के तैयार हो गया है। तो आइए इस तरीके से ये देखिए, चाकू से आप इस तरीके से कट कर लीजिए, चौकोर टाइप में इस तरीके से। पहले लंबे लंबे इस तरीके से कट करिए, फिर बीच से इस तरीके से कट करेंगे तो बहुत ही परफेक्ट तरीके से कटेगा। ये देखिए, अब ऊपर से मैं ये तड़का लगा दे रही हूँ। तो तड़के के लिए मैंने तड़के पैन में डेढ़ चम्मच तेल लिया है, एक चम्मच राई और मैंने दो कटी इस तरीके से लंबे कटी हरी मिर्च डाल दे रही हूँ। इस तरीके से आप कट करेंगे तो आपका idra बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। चार पांच मैंने कढ़ी का पत्ता ऐड कर दिया है। अब ऊपर से इस तरीके से मैं तड़का दे दे रही हूँ और थोड़ी कटी हरी धनिया की पत्ती इस तरीके से स्प्रेड कर दे रही हूँ ताकि देखने में और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगे idra. तो ये देखिए, इस तरीके से मैं चम्मच से इस तरीके से कर ले रही हूँ। तो ये देखिए, एक एक भाग ये अलग हो जा रहा है और स्पंजी और बहुत ही टेस्टी। आप ये झटपट रेसिपी बना सकते हो और सेहत के लिए तो बहुत ही फ़ायदेमंद है। बच्चों बड़ों सबको ये idra पसंद आएगी। ये सूरत का फेमस idra है। तो इस तरीके से आप ये रेसिपी आप ज़रूर बनाइएगा।
और इस तरीके से।
idra आप ज़रूर बनाइएगा, स्पंज और बहुत ही टेस्टी ये रेसिपी सबको बड़ों को पसंद आएगी। तो मैं दिखाती हूँ इस तरीके से। ये देखिए, चटनी में डिप करिए, फटाफट खाइए। Thank you for watching.